जीरा, मिर्चा, नमक, खल्दी, थोड़ा थोड़ा डाल कर इस चने की दाल को पीस लेंगे, ये भीगी हुई है, शाम से, चने की दाल ये मेरी पीस गई है, प्यारा से कलर आया है, चने की दाल पीस गई थी, इसमें हमने एक प्यास महीन काट ली है, और दो हरी मिर्ची, आंटा भी हमने गूंद लिया है, इदर मेरे मसालेदार पानी तयार है, इसमें हल्दी, मिर्चा, हींग, अजवाइन, जीरा, काली मिर्ची सब पड़ा है, इसको खुब पका लिया है, करते सुखे, उसको क्रेश करके डाल दिया है, आटे में अजवाइन और नमक डाल कर गूंद लिया था, अब इसकी बड़ी सी रोटी बेल लेंगे, ग्लास से सरकिल काट लेंगे, एक्स्टा आटा निकाल दिया है बाहर, यह जो दाल वाला मिटीरियल था, इसको इस तरह से रख देंगे और मोड देंगे, इस तरह यह मोड लिया है, एक एक करकर इसमें हम डालते जाएंगे, पानी मेरा खौल रहा है, पहले भी हम कई डाल चुके हैं, उपल जाएगा यह अच्छे से 10 मिनट में, और उपर आने लगेंगे, तैरने लगेंगे, फिर इसको पलट दे निकाल लेंगे, और निकाल लेंगे, यह पकर देखें, उबल आ गए हैं, तैरने लगेंगे, सरकिल काट लिया हैं, गलास से, यह पकर उपर आ गए हैं, अब हमने इसको पलट दिया है, तीन-चार मिनट और पकाएंगे, फिर निकाल लेंगे, इसको चेक किया है, मैंने चाकू से काट कर, तहीं अंदर से पक गए हैं, यह बहुत अच्छी तरह से, आप देख सकते हैं, इसको मैंने डिश आउट कर लिया, आप इस पर चौका लगा सकते हैं, कड़ाई में सरसे चटका लेंगे, जीरा डाल के चटका लेंगे, चाहे तो आप सारी कुसली इसी में डाल कर फ्राइ कर लें, या फिर उपर से चौका लगा दें, मुझे बहुत कम तेल खर्च करना था, इसलिए हमने उपर से इसमें चौका लगाया है, पुरी कड़ाई में नहीं कर रहे हैं, आप देखें कितना प्यारा कलर आया है, खुश्बू भी बहुत है, अंदर सारी मसाले हैं, पानी में भी मसाले डाले हैं, इस तरह ये मेरी चन प्याज हैं अंदर हरी मिर्चा हैं, मसाले हैं, अल्दी दनिया मिर्चा, हींग, राई और जीरे से तड़का भी लगा दिया है, आपको ये तरीखा पसंद आता है, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, जीरा और राई इसमें डाला है तेल में, ये चट चौका भी इसमें लग जाएगा, और ये चाई हो जाएंगे, ये कप्षी की और महग बढ़ जाएगी इसकी, खरे बनाने की पूरी रेसिपी मेरे चैनल से पढ़ी भी है, प्लीज वहां से देख लें, चैनल को विसे ज़रूर करें, बहुत से दीफ उसमें हैं, नॉन बी विगिटेरियन भी स्मैट की और कुछ परी वेडियो हैं, तब देखें प्लीज लाइक करें, सब्स्क्राइब करें, शेयर करें,